आप सभी के अनुमती से आज का ये महत्तोपूर्ण प्रेस्वार्ता हम आरंब कर रहे हैं ये प्रेस्वार्ता महत्तोपूर्ण इसलिए है क्यूंकि कल शाम से जिस प्रकार से इस देश में एक डिबेट चल रहा है खास करके कि क्या अर्बन नक्सलिजम एक महत्तोपूर्ण विशय है या नहीं कुछ लोगों की गिरफतारी हुई है क्या ये उचीत है की नहीं और विशेशता है राहुल गांधी जी ने जो ट्वीट किया है और ट्वीट करके ये कहा है कि NGO क्या इस देश में एक रही है और उस NGO का नाम आरेस्स है और बाकी NGO उनका क्या होगा पर आश्चरे का विशय है कि राहुल गांधी जी नक्सलिजम को NGO मानते हैं Mr. गांधी considers नक्सलिजम as an NGO I believe we really need to enlighten Mr. राहुल गांधी जी के ग्यान को बढ़ाने की अवश्यक्ता है देश में सर्वोपरी कुछ है सर्वोच्च कुछ है तो देश का समविधान है लोकतंतर में समविधान का एक बहुत महत्तोपूर्ण रोल होता है भूमिका होती है किस प्रकार से सम्विधान को बचाया जाए सम्विधान पर अगर कोई खत्रा आता है तो उस खत्रे को किस प्रकार मनराने नहीं दिया जाए देश के एकता और अखंडता पर यही सम्विधान का मूल नीती है यही सम्विधान की मूल धेय है इसी समविधान के धे के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं Dissent not disintegration Democracy is all about dissent Yes, the constitution guarantees the right of dissent And we stand by dissent But not for disintegration of the land Not for disintegration of the country Not for disintegration of motherland भारत के टुकडे हो इसके लिए हम खडे नहीं है मनभेद हो ये चलेगा देखिए सर्वप्रथम 2009 में उस समय के ततकालीन प्रदानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने कहा था कि नकसलिजम is the greatest internal threat to India मैं वो अकबार की cutting भी आपको दिखा रहा हूँ मनमोहन जी की photo भी देखिए ये देश के उस समय के प्रदानमंत्री है जिनोंने कहा था देश को अगर सबसे बड़ा खत्रा कहीं से है तो वो नकसलिजम और नकसलवाद से है आज दुख का विशय है कि उनी के पार्टी के अध्यक्ष श्रीमान राहूल गांधी ततकालीन प्रदानमंत्री और अपने ही पार्टी के डॉक्टर मनमोहन सिंग जी की इस बात से सहमत नहीं है आज राहूल गांधी जी नकसलियों को human right activist मानते हैं जो लोग दूसरों का खून बहाते हैं क्या वो human right activist है या आप सबको सोचना है लेफ्ट विंग टेररिस्ट और human right activists इन दोनों के बीच में फरक करना राहूल जी को शायद आता नहीं है मगर राहूल जी और उनकी पार्टी ने जो एक एफिडविट सब्मिट किया था जब UPA सरकार में थी वो एफिडविट भी हम आपके सामने लेकर आए हैं और कुछ प्रशनों के उत्तर जो 2013 में लोकसभा के पतल में उन्ही के मंत्री आर्पी अन सिंग जी ने रखा था बता और M.O.S. होम वो भी हम आपके सामने लेकर आए हैं जो एफिडविट थी उस एफिडविट में आपको जान के आश्चर ही होगा कि कांग्रेस पार्टी ने क्या कहा था तब कि कांग्रेस पार्टी ने The activists and the sympathizers of Maoists are making repeated attempts to penetrate into urban areas and are succeeding Organizations are operating under the garb of human right NGOs कि यह जो Maoist organization है यह NGOs के रूप में काम कर रही है यह उस समय की कांग्रेस पार्टी कह रही थी और आज राहूल गांधी इनके बचाव में खड़े हैं One of the strategies adopted by Maoists is to mobilize certain targeted section of the urban population through its mass organizations which are otherwise known as front organizations Front organization होता है इन अकसलवादियों का और इन front organization के माध्यम से एक mobilization शहरी इलाके में भी शुरू करते हैं यह नकसली यह उस समय की कांग्रेस पार्टी कह रही है जो राहूल गांधी मानते नहीं है Such organizations pursue human rights related issues and are also adept at using legal processes to their benefit किस प्रकार से legal पेचिद्गियां जो है judicial पेचिद्गियां जो है उनसे कैसे निकला जाए इस विशह में भी इन अकसलियों को बहुत ज्यान है बहुत कुछ पता है इस से बहुत संभल के लड़ना है ये उस समय की Congress Party कह रही है राहूल जी आज मान नहीं रहे है In fact, it is these ideologues who have kept the Maoist government alive and are in many ways more dangerous than the cadres of the People's Liberation Gorilla Army राहूल जी की उस समय की पार्टी और उस समय की सरकार कह रही थी कि ये जो अर्बन नकसल्स हैं ये जो सहर में front organization के रूप में बसे हुए हैं ये ज़ादा खतरनाक है उन लोगों से जो जंगल में गुरिल्ला वार्फेर कर रहे हैं और आज उनको वो human right activists बता रहे हैं मानव अधिकार के पुरोधा बताया जा रहा है आज इन लोगों को बंधों आगे कहते हैं राहुल जी की उस समय की पार्टी आप सुनिएगा ध्यान से लीगल एक्शन अगेंस दीज फ्रन्ट और्गनाइज़ेशन नीज्स टू बी इनिशियेटेड ये जो फ्रन्ट और्गनाइज़ेशन है और ये जो अर्बन नकसल्स हैं इनके खिलाफ कानूनी कारेवाही होनी चाहिए लीगल एक्शन होना चाहिए और जब आज हो रहा है तो सबसे ज़्यादा दिक्कत किसी को हो रही है तो उनका नाम है राहुल गांदी आज बड़े दुख के साथ हमें कहना पड़ रहा है कि the Congress Party has reached a new law Congress Party अपने आपको इन्टो फ्रिंज आउटफिट आज एक फ्रिंज आउटफिट बन गई है मेंस्टिम पार्टी नहीं रही है और टुकडे टुकडे ब्रिगेड जो है ये टुकडे टुकडे ग्यांग जो है जो भारत को तोड़ना चाहती है उनके साथ खड़ा दिखना चाहती है Congress Party जो left-wing extremist है ये जो नकसली है उनके सहायता में Congress Party आज खड़ी हुई है Mr. Rahul Gandhi I want to send a strong message to you The BJP wants to ask you नकसल्स are नकसल्स when you arrest them but they are human right activists when we arrest them जब नकसलियों को आप गिरफतार करते हैं जब आपके समय में में पूरी फैरिस दूँगा जब नकसलियों को आप गिरफतार करते हैं तब वो नकसली हैं और जब नकसलियों को हम गिरफतार करते हैं तो वो लोग human right activists और मानव अधिकार के लिए काम करने वाले लोग हैं जो पांच लोग गिरफतार हुए हैं उन पांचों लोगों के इतिहास को हम आपके सामने रखने वाले हैं पहला विक्ती है वारावाराओ वारावाराओ जी उनका एक इतिहास रहा है वारावाराओ जी को जेल हुआ था दो वर्षों के लिए असी के दसक में और चार्जेस क्या लगाये गए थे चार्जेस लगाये थे वेजिंग वोर और कॉंस्पिरेसी अगेंस्ट स्टेट अफ इंडिया भारत के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए दो वर्षों के लिए जेल हुई थी असी के दसक में उस समें हमारी सरकार नहीं थी अब उन्हें अरेस्ट किया गया था 1975 1975 1986 में और 1986 में जो उनकी गिरफतारी हुई थी वो रामनगर कॉंस्पिरेसी केस में हुआ था और उन्हें भेजा गया था जेल में 19 अगस्त 2005 में भी उनकी गिरफतारी हुई थी आंद्रप्रदेश पॉब्लिक सेक्योरिटी आक्ट के अंतरगत और उन्हें भेजा गया था चंचल गुडा सेंट्रल प्रिजन में जो की हाइद्राबाद में स्थित है यह जो गिरफतारिया हुई थी उस समय भारतिय जनतापार्टी ना तो केंद्र में थी और नराज्य में थी और मैं उनके इंटर्व्यू का कुछ हिस्सा आपको बताना चाहूंगा वारा वारा राओ जी का जुनका इंटर्व्यू रेडिफ में छपा था 1997 में I quote You can't fight it without taking arms in your hand आपको अगर लड़ना है तो अपने हाथ में arms और थाच वेपन्स लेके लड़ना पड़ेगा We achieve more by our boycott election slogans You can't expose parliamentarianism by becoming part of it हिंदुस्तान में किसी चीज़ के अवश्यक्ता है तो पार्लेमेंट सिस्टम को समाप्त कर देने की अवश्यक्ता है और ये जो चुनाव हो रहा है उस चुनाव को खतम कर देना है और उसके लिए हाथ में आर्म ले लेना है उन्होंने यह भी कहा कि दंडकारन्य में हम गुरिल्ला वार जोन्स बना रहे हैं जहां एक प्लैटून खड़ा किया जाएगा 200 रेड गाड्स हर प्लैटून में 200 रेड गाड्स रहेंगे और यह हिंदुस्तान में चुनाव प्रक्रिया समाप्त कर देंगे यह सब उनके इंटर्व्यू में कहा गया है और यह राहुल जी के human right activist है आप बताईए यह जो उन्हीं के समय गिरफ्तार हो चुके थे दूसरे व्यक्ति का राम है वर्मॉन गुंजाल्विस मैं एक पेपर कटिंग लेके आया हूँ एक नैशनल निउस पेपर का है और यह पेपर कटिंग का डेट है जून 27, 2013 नकसलाइट वर्मॉन रिलीस्ट फ्रॉम सेंटरल जेल 2013 में हमारे सरकार नहीं थी छे साल जेल में रहने के बाद 2007 में गिरफतारी हुई थी 2007 में राहूल जी की कांग्रेस पार्टी की सरकार थी गिरफतारी के बाद 13 में छुटे अर्था 6 वर्षों तक 2013 तक वो जेल में रहे और जब छुटके आये थे तो ये अकबारों ने कहारी किया था कि वो नकसलाइट आज छुटके आया है वो एक्स मेंबर ओफ सेंटरल कमीटी और फॉर्मर सेकरेटरी ओफ महारास्टरा स्टेट राज्यसभा कमीटी ओफ नकसलाइट रह चुके हैं यह यह कांग्रेस की सरकार ने कहा था उस समय महारास्टरा ATS ने उन्हें ऑगस्ट 19 2007 में गिरफ्तार किया था क्यों गिरफ्तार किया था क्योंकि उनके पास explosives थे और anti-terrorism squad ने क्या report दिया था वो हमारी सरकार नहीं थी वो सरकार UPA की थी 9 detonators इस वेक्ति के पास से 9 detonators, 20 gelatin stick, a walkie-talkie set, a computer, नकसल literature यह सब मिले थे अब detonator रखे, gelatin रखे, यह कितने बड़े human right activist हैं जिनको राहुल गांधी जी की सरकार ने 2007 में गिरफ्तार करके 6 वर्षों तक जेल में रखा था He was convicted in June 2013, convicted का माने होता है कि उन्हें दंडित किया गया, दोशी करार दिया गया 2013 में उन्हें दोशी करार दिया गया और चूंकि उस समय तक वो जेल में पूरा समय रह चुके थे इसलिए वो जेल से बाहर निकले, साथ से केस चल रहा था और किसलिए दंडित किया गया, under the Unlawful Activities Prevention Act and Arms Act उसके भावजूत इनको परेशानी है गौतम नवलक्खा, राहुल जी इनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं गौतम नवलक्खा को जब उन्ही की सरकार 2011 में थी, तो गौतम नवलक्खा जब कश्मीर में उतरे थे तो स्रीनगर से उनको वापस भेज दिया गया था, कि आप वापस जाएए लिखित रूप में उस समय इन्ही की सरकार थी फारुक जी के साथ, एंसी के साथ कांग्रेस की सरकार थी और लिखित में वहाँ के सरकार ने दिया था कि हम इनको घुसने नहीं देंगे क्यूंकि ये कश्मीर को जलाना चाहते हैं, उस समय का भी अकबार लेके आया हूँ और फारुक अब्दुल्ला क्या कहते हैं, फारुक अब्दुल्ला कहते हैं उस समय जला रहे थे, कश्मीर को तोड़ रहे थे, और आज हूँमन राइट एक्टिविस्ट बन गये हैं, वारे राहूल गांदी कुछ तयारी करके राहूल गांदी बोलते हैं, गौतम नौलका, ये सेद गुलाम नभी फाई जो है, जो सेपरेटिस्टों को सपोर्ट करता है और जो एस्पिणाज में, अमरिका में गिरफ्तार भी हुआ, जो पाकिस्तान का समर्थक है, और जो समिनार करता है, उनके समिनार में जाके इंडिया के लिए कहते हैं कि कश्मीर में रेफरेंडम होना चाहिए और कहते हैं कि अगर रेफरेंडम सक्सेस्फुल नहीं होगा तो आम्ड स्ट्रगल करके कश्मीर को वहां के लोग छीन लेंगे I know Fai, I have enjoyed his hospitality and my conversations with him Whatever the nature of funding may be, in my eyes, his conviction as Kashmiri remains impeccable ये गौतम नौलखा कहते हैं, बंधों ये बहुत कम में हमने आपके समक्ष उन तथा कते थी human right activist जिसको कांगरेस अपना पुरोधा मानती है और कांगरेस के ही जुबानी, कांगरेस ने इनके साथ क्या किया था जब ये लोग गिरफतार हुए थे, हमने आपके सामने रखा है अब मैं बहुत महत्वपून बात आपको दिखाने वाला हूँ ये Government of India Ministry of Home Affairs लोगसभा में Start Questions का उत्तर August 6, 2013 को Shri R.P.N. Singh जी उस समय के M.O.S. Home देते हैं और एक शब्द मैं उसके पेज नंबर 2 से पढ़ रहा हूँ, एक वाक्य The CPI M.O.S. always target and kill mainstream political personalities whenever they get an opportunity to do so खुद उस समय कांगरेस की सरकार लोगसभा में कह रही है कि ये जो CPI M.O.S. है इनको अगर मौका मिले तो ये जो political personalities है, mainstream political personalities उनको मार देते हैं दो चित्थियां हमने देखी है किस प्रकार प्रधानमंत्री जी के ऊपर assassination करने के विशह में इन चित्थियों में बात हुई राजीव गांधी जी के साथ जो हुआ है, उस विशह को दुबारा करने की बात हुई है आठ करोड रुपे की बात हुई है, चार लाख firing rounds की बात हुई है, rifles की बात हुई है और सिर्फ इसलिए क्यूंकि मोदी सरकार पूरे हिंदुस्तान में धीरे धीरे अपने अच्छे कामों के कारण आगे बढ़ रही है तो किसी भी प्रकार से इस मोदी सरकार को रोकना है, यही उनका ध्ये था आप बताइए, प्रधान मंत्री चाहे किसी भी पाटी के हो, इस देश ने दो प्रधान मंत्री खोए है क्या राहुल गांधी जी को इतनी भी समवेदन शीलता नहीं है जब प्रदान मंत्री के उपर इस प्रकार की बात होती है राहूल गांधी जी वहाँ आके राजनीती करते हैं विदेश में जाके IS-IS विदेश में जाके मुस्लिम ब्रदर हुट की बात और भारत में आके नकसलियों को भचाने की बात और यहां RSS को खीच के लाने की मुझे लगता है देश को यह जानना होगा कि मोदी जी को अपोस करते करते कहीं न कहीं आज राहूल गांधी जी आतंकवाद और नकसलवाद उनका बचाव करने लगे हैं लोकतंत्र है जरूर सरकार पे आप हमला बोल सकते हैं आप डिसेंट कर सकते हैं मगर राहूल जी उन ताकतों के साथ खड़ा होना जो देश को तोड़ना चाहते हैं जो देश का डिसिंटिग्रेशन चाहते हैं दोस वोंट तो बैलकनाईज इंडिया इस दिस दिस आइडिया ओफ इंडिया दिट कॉंग्रेस कैरी यही आइम कॉंग्रेस आइम लव यही लव आपका है लव प इस प्रकार से आरबी आई की रिपोर्ट आई है और जिस प्रकार से उस पर कांग्रेस पार्टी ने प्रेस कॉन्फरेंस करके लोगों को भ्रमित करने का कोशिश किया है हमें लगता है कि एक जवाब उनको देना चाहिए इस देश में इतने वर्षों तक ब्लैक मणी के रूप में एक पैरलल एकोनमी चलती रही और प्रदानमंत्री से लेकर देश के हर काउंसलर तक इस विशे को लेकर वो आउगत थे कि एक पैरलल एकॉनमी ब्लैक मणी के रूप में चलता है there was no one in the political system of the country who did not know that a parallel economy was running as black money जिन्होंने काले धन को समाप्त करने के लिए नाकेवल संकल्प लिया मगर उसके खिलाफ युद्ध छेड़ दिया जहां कांग्रेस की सरकार ने सुप्रीम कोट के कहने के बावजूद भी SIT का गठन नहीं किया वहीं मोदी सरकार ने धाई दिनों के अंदर SIT का गठन किया आज जो ये बताया जा रहा है कि सारा पैसा तो वापस आ गया फिर फाइदा क्या हुआ बंदूं सरकार ने बिलकुल डे वन से ही एक बात स्पश्ट रूप से कहा था सरकार ने कहा था कि अगर सारा पैसा वापस आता है जो कि हमारा उदेश्य है ब्लैक मनी शुद शुद इन फाक्त गठन कर नहीं दिया जाता है जिस पैसे के साथ एड्रेक्स का टैग जुड जाता है वो ब्लैक मनी नहीं रहता है जब यह बैंक में पैसा आता है और सिस्टम में सर्कलेट होने लगता है तो बाध्यतम इस पैसे के साथ एक अड्रेस टैग जुड जाता है and when the address tag is attached to the money the people who are non filers of income tax previously they are left with no option but to pay for pay for what they have earned बंधुआ आपने देखा कि 18 लाक अकाउंट उस समय स्कूटिनी के अंडर में आई उसके उपर नजर गई कि इन 18 लाक अकाउंट में से कितना पैसा काला है और क्यूं है जो पैसा, the large amount of money that found its way to the system in fact gave an opportunity to dissect in detail and investigate into the legitimacy of each currency और यही अपने आप में एक बहुर बड़ा achievement है a campaign was launched against 3.04 lakh persons who were non-filers of income tax returns but had deposited large value of cash during demonetization period as a result returns were filed by 2.09 lakh of such identified non-filers लगभग 2 lakh से उपर लोगो ने income tax देना चालू किया और बड़ी बात हुई कि financial year 2017-18 में net collection of direct taxes increased by 18% at a record of 10.03 lakh crore the collections for financial year 2016-17 were also 14.5% higher than the collection for 2015-16 लगभग 3 lakh से अधिक शेल कंपनी इनका पता चला वो बंद हुए 50,000 और अभी pipeline में है currency in circulation the RBI annual report while mentioning the increase in currency in circulation had also stated that while the CIC that is currency in circulation as on March 31st 2018 was around 101.8% of its pre-demonetization level this is in fact around 88% of its underlining 3-year trend had there been no demonetization अपने आप में ये दिखाता है कि इससे एक बहुत बड़ा इजाफा digital payments में हुआ है और ये formalization of Indian economy की और एक बड़ा कदम है देखिए fight against corruption fight against naxalism and fight against terrorism is not an all or none phenomenon कि आज शुरू हुआ और कल खतम हो जाएगा या तो लड़िये या तो नहीं लड़िये बिलकुल पुर्जोर तरीके से लड़ना है and it is an ongoing phenomenon and we would like to congratulate the Modi government that because of the various steps that he had taken not only the Indian economy is largely formalized but some of the biggest world organizations like the IMF in the recent reports have categorically said that India because of the reform, perform, transform policy of Modi government would be a leading growth global engine for the next 30 years to come thank you friends any question? जी सर्थ देखे पहले प्रशन का उत्तर कोर्ट की टिपणी के विशह में जो कोर्ट का प्रोसेस है वो ओन है जब तक इसमें फाइनल वर्डिक्ट नहीं आता है उस पर टिपणी करना उचीत नहीं होगा हमारा मुख्य उद्देश ये था कि जिस प्रकार शेहरों में भी नकसलवाद अपना सर उठा रही है और जिस प्रकार राहुल गांधी जूट की राजनीती कर रहे हैं उनको एक्सपोज करना और हमें लगता है हमारे इस प्रेस कॉन्फेंस के बाद राहुल गांधी जी पूरी तरह से एक्सपोज हो गए हैं कि उनके समय गिरफ्तारी करे तो ठीक हमारे समय गिरफ्तारी करे तो एमर्जनसी लग जाती है देश में और जहां तक आपका नोटबंदी के विशह में सवाल है देखिए आपने नकसलिजम और टेररिजम के विशह में हम से सवाल पूछा आप याद करिए नोटबंदी के बाद दो बड़ी चीजें हुई एक तो जो नकसल्स थे सबसे बड़े तदाद में नकसलियों का अगर आत्मसमर्पन किसी पीरिड में हुआ है तो नोटबंदी के के बाद जो काल रहा काल खंड रहा तो जो काल खंड रहा और आतंगवाद को भी हमने देखा कि एक रिपोर्ट भी आया था कि किस प्रकार काउंटर्फीड करेंसी में बहुत बड़ी कमी आने के कारण जो हवाला रकेटियर्स थे ना केवल कश्मीर के आतंगवाद में अपितु पाकिस्तान में भी एक बहुत बड़ा हवाला रकेटियर जो कि counterfeit currency में involved रहता था उसने suicide तक किया था उससे में ये report सारी आई थी स्वभावी कुरूप से ये सारी चीजे हुई थी but I still repeat that as far as fight against black money, corruption, terrorism and nationalism is concerned it is always an ongoing process, the intent shows the light जिस प्रकार से ये सरकार लगातार लड़ रही है अवश्य हर कदम में सफलता इसकी कदम चूम रही है, धन्यवाद